क्या आपको भी डर लगता है कि आप सफेद कपडों में पूरे दिन नहीं रह सकते? पर हमारे पास कुछ ऐसी ट्रिक्स हैं जो आपके सफेद कपडों को वाइट रखने में मदद करेंगे, जो पूरे दिन एकदम नहीं लगेंगे. बहुत बार ऐसा होता है, जहां आप बैटने वाले होते हैं, वहीं पे थोड़ी सी धूल भी आपके सफेद कपडों पे एक काली लाइन या दाग छोड़ सकती है. तो हमेशा याद रखें, किसी रुमाल से उस जगा को साफ करें, फिर ही बैठें. अगर ज्यादा गर्मी की परिस्तिती हो, तो ऐसे में टाइट सफेद कपड़े ना पेने. इससे पसीने के पीले जिद्धी दाग आपके कपडों पर रह जाएंगे, तो ऐसे में धीले और हवादार कपड़े ही पेने. हमें बहुत ही पसंद है हमारे साफ सुत्रे सफेद कपड़े. पर जब बात आये इन सफेद कपड़ों को इस्तिरी करने की, तो पहले इस्तिरी को जरूर चेक करें, कि उस पर कोई दाग या जले के निशान तो नहीं, ये शायद आपके सफेद कपड़ों पर निशान छोड़ सकता है. गर्मियों में हम सब पलाजों और कुर्टी पसंद करते हैं, पर इन कपड़ों में ज्याद तर नीचे की हिस्से खराब हो जाते हैं. तो ऐसे में हील्द या वेज्जिस को पहने, जिससे ये जमीन पर ना खिसे. आपको भी गुस्सा आता होगा, जब आपके वाइट कपड़ों पर मेकप लग जाता है. रुमाल के कॉर्णर को अपने गले तक टक करें. दाग से बचने के लिए रुमाल आपकी बहुत मदद करेगा. गले के हिस्से पर मेकप लगाना अवॉइट करें, खास कर चांस्फरिबल क्रीम या पाउडर, ये आपके मेकप के दाग को दूर रखेगा. सफेद एक न्यूटरल रंग है और ये आपके वाइटरों के हर कपड़ों के साथ मैच हो जाएगा. लेकिन सब कपड़ों के साथ सफेद को लेयर करना ये ठीक नहीं है, खास कर नए और ज्यादा गहरे रंग के कपड़े, जो एक दूसरे से लग के सफेद कपड़ों पे दाग छोड़ सकते हैं. आपको कभी भी सफेद कपड़ों के उपर नेल पॉलिश नहीं लगानी चाहिए. अगर नेल पॉलिश के दाग आपके कपड़ों पर लग गए तो वो कपड़े आपको फैक नहीं पड़ेंगे. सफेद कपड़े पहनते वक्त क्या करे और क्या ना करे ये जरूर देखना चाहिए Until next time, stay tuned and stay glamorous